My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मैं आप सभी लोगों का Dr. S. Chandra Online Classes for Education में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, पिछले क्लास में या पिछले वीडियोज में हम सभी लोगों ने Methods of Acquiring Knowledge या ज्ञान प्राप्ति की विधियों के बारे में चर्चा किया है और उसमें हम सभी लोग जो है इसके पहले दो वीडियोज आ चुके हैं जिसमें हम सभी लोगों ने Personal Experience Method या वैयक्तिक अनुभव विधि, Authority Method of Knowledge या अधिकारिता विधि और साथ ही साथ Deductive Reasoning Method या निगमन तर्क विधि के बारे में चर्चा किया है। और आज की इस क्लास में, इस वीडियो में जो पार्ट थ्री होगा इसका, उसमें हम सभी लोग जो चौथी विधि है that is Inductive Reasoning Method या आगमन तर्क विधि, उसकी चर्चा की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास में इस वीडियो के अंतर्गत we will discuss about the Inductive Reasoning Method या आगमन तर्क विधि। चलिए सबसे पहले हम लोग तो ये देख लेते हैं कि नॉलेज एक्वायर करने के Methods of Acquiring Knowledge कौन कौन सी हैं, ज्ञान प्राप्त करने की विधियां कौन कौन सी हैं। तो जो सबसे पहली विधि है जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं that is Personal experience Method या वैयक्तिक अनुभव विधि। Second one is Authority Method of Knowledge या अधिकारिता विधि। तीसरा आपका है Deductive Reasoning Method या निगमन तर्क विधि। चौथा है Inductive Reasoning Method या आगमन तर्क विधि। और पांचवा जो है that is Scientific Method या वैज्ञानिक विधि। इसमें से हम सभी लोगों ने पहले Personal Experience Method की चर्चा की, फिर अथॉरिटी की चर्चा की, फिर डिडक्टिव की चर्चा की और आज की क्लास में इस वीडियो के अंतर्गत we will discuss about the Inductive Reasoning Method या ज्ञान प्राप्त करने की आगमन तर्क विधि के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। चलिए, Inductive Reasoning Method या आगमन तर्क विधि जो है यह जो है ज्ञानार्जन की एक तर्क विधि है जिसके प्रणेता माने जाते हैं फ्रांसिस बेकन। फ्रांसिस बेकन ने इसको स्टार्ट किया था। तो ज्ञानार्जन की आगमन तर्क विधि के प्रेरक फ्रांसिस बेकन थे और इसलिए इस विधि को बेकोनियन मेथड या बेकोनियन विधि के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान दीजिए, आगमन तर्क विधि जो है या Inductive Reasoning Method जो है इसको बेकोनियन विधि के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस विधि के या आगमन तर्क विधि के जो प्रेरक थे वे कौन थे? फ्रांसिस बेकन थे, इसीलिए इसको बेकोनियन मेथड भी कहा जाता है। Francis Bacon was the initiator of the inductive method of knowledge knowledge acquisition, hence this method is also known as Baconian method. तो बेकोनियन मेथड किस मेथड को कहते हैं? Inductive Reasoning Method को बेकोनियन मेथड भी कहा जाता है। ज्ञानार्जन की निगमन तर्क के विपरीत आगमन तर्क विशिष्ट से सामान्य की ओर प्रवृत्त होता है। ध्यान दीजिए, जब हम सभी लोगों ने Deductive Reasoning Method पढ़ा था तो Deductive Reasoning Method में हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि वहां पर कुछ रूल्स होते हैं, उस रूल्स के अकॉर्डिंग फिर हम एग्जाम्पल्स की तरफ बढ़ते हैं या फिर हम सभी लोग जो है सामान्य से विशिष्ट की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन उसके जस्ट विपरीत आगमन जो तर्क विधि है इसमें हम विशिष्ट से सामान्य की तरफ बढ़ रहे हैं। तो Deductive Reasoning Method में क्या है, जनरल टू स्पेसिफिक चलते थे, मीन्स सामान्य से विशिष्ट की तरफ चलते थे, और उसका जस्ट अपोजिट है विशिष्ट से सामान्य की ओर ज्ञानार्जन की निगमन आगमन जो आगमन तर्क विधि है उसमें विशिष्ट से सामान्य, निगमन में सामान्य से विशिष्ट की ओर चला जाता है। In contrast to the deductive reasoning method of acquiring knowledge, the inductive reasoning tends to move from specific to general. जब हम स्पेसिफिक टू जनरल चलते हैं तो हो जाता है Inductive Reasoning Method, जब हम जनरल टू स्पेसिफिक चलते हैं तो हो जाता है हमारा Deductive Reasoning Method. तो इसको ध्यान रखिएगा, इसी पर बेस्ड कुछ प्रश्न भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आगमन तर्क विधि के अंतर्गत व्यक्ति सर्वप्रथम एक विशिष्ट प्रकार के अनेकों दृष्टांतों का संकलन करता है, फिर उनमें निहित समानताओं को पहचानने का प्रयास करता है एवं तदनुक्रम में नवीन ज्ञान को अर्जित करने के लिए उस दिशा में आगे बढ़ता है। तो ध्यान दीजिए, जब हम Inductive Reasoning Method या आगमन तर्क विधि का प्रयोग करते हैं तो उसमें सबसे पहले क्या करते हैं कि जो भी हमारे मुद्दे होते हैं या जो समस्याएं होती हैं उस समस्याओं से संबंधित अनेक हम इलस्ट्रेशन या दृष्टांत या एग्जाम्पल को कलेक्ट करते हैं, देखते हैं। तो क्या करते हैं, सर्वप्रथम एक विशिष्ट प्रकार के अनेकों दृष्टांतों का हम संकलन करते हैं, मीन्स ढेर सारे एग्जाम्पल्स हम उस टॉपिक से रिलेटेड देखते हैं या उस मुद्दे से संबंधित देखते हैं। और जो ढेर सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, इलस्ट्रेशंस होते हैं, दृष्टांत होते हैं, उनमें क्या-क्या सिमिलरिटीज है, क्या समानताएं हैं, उन समानताओं को हम पहचानने का प्रयास करते हैं और उसी समानताओं के आधार पर हम एक निर्णय पर पहुंचते हैं या एक सामान्यीकरण पर पहुंचते हैं। तो आगमन तर्क विधि के अंतर्गत व्यक्ति सर्वप्रथम एक विशिष्ट प्रकार के अनेकों दृष्टांतों को कलेक्ट करता है, संकलित करता है और फिर उनमें निहित समानताओं को पहचानने का प्रयास करता है कि उसमें क्या-क्या सिमिलरिटीज है और तदनुक्रम में नवीन ज्ञान को अर्जित करने के लिए उस दिशा में बढ़ता है। और जब सिमिलरिटीज को हम देख लेते हैं, जान जाते हैं, तो उसके हिसाब से हम एक नवीन ज्ञान या न्यू नॉलेज को ग्रहण कर लेते हैं, एक्वायर कर लेते हैं। So under the method of inductive reasoning, a person first collect a number of examples of a particular type. Means जिस मुद्दे या जिस टॉपिक की हम बात कर रहे होंगे उस मुद्दे, उस टॉपिक या उस प्रकरण से संबंधित ढेर सारे एग्जाम्पल्स या हम इलस्ट्रेशंस देखते हैं, एग्जाम्पल्स देखते हैं, दृष्टांत देखते हैं। Then try to identify the similarity inherent in them. उसके बाद हम क्या करते हैं, उसमें जो सिमिलरिटीज होते हैं उसको देखने का प्रयास करते हैं and moves in that direction to acquire new knowledge. और उसके द्वारा हम एक नए नॉलेज या नया ज्ञान, नए ज्ञान की प्राप्ति करते हैं, न्यू नॉलेज की हम प्राप्ति करते हैं।
एक दृष्टि से देखा जाए तो जो निगमन विधि है और जो आगमन विधि में है, इसमें दोनों में एक संबंध है। क्या संबंध है? निगमन विधि का जस्ट अपोजिट हम कह सकते हैं कि आगमन विधि होता है। तो एक दृष्टि से इस विधि को निगमन विधि के विपरीत या अपोजिट विधि भी कहा जाता है। तो दूसरी दृष्टि से इसको उसका कॉम्प्लीमेंट्री या पूरक विधि भी कहा जाता है कि जो आगमन विधि है वह निगमन विधि की पूरक है या कॉम्प्लीमेंट्री है या अपोजिट है। From one point of view inductive reasoning method can be called the opposite reasoning और logical method of deductive method, and from other point of view it can also be called it is complementary method of the deductive method. तो इसको हम अपोजिट मेथड या कॉम्प्लीमेंट्री मेथड कहते हैं, किसका? Deductive Reasoning Method का। अब चलिए हम लोग अपनी Inductive Reasoning Method की बात करते हैं, आगमन तर्क की बात कर, आगमन तर्क विधि की बात करते हैं और उसके टाइप्स को देखते हैं, उसके प्रकारों को देखते हैं कि आगमन तर्क विधि के कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं। What are the types of inductive reasoning method? दो प्रकार के होते हैं। The first one is perfect induction या पूर्ण आगमन and the second one is imperfect induction या अपूर्ण आगमन। तो आगमन तर्क विधि दो प्रकार के होते हैं, पहला पूर्ण आगमन, दूसरा अपूर्ण आगमन, that is perfect induction and imperfect induction. Perfect induction क्या होता है इसको देखते हैं सबसे पहले। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, पूर्ण आगमन विधि या परफेक्ट इंडक्शन मेथड, इसका मतलब यहां पर जो आगमन की क्रिया, इंडक्शन की क्रिया होगी, उसमें कहीं ना कहीं क्या होगी, पूर्णता होगी। पूर्ण आगमन विधि के अंतर्गत अपने अध्ययन क्षेत्र के सभी दृष्टांतों के अवलोकन के आधार पर सामान्यीकृत निष्कर्ष निकाले जाते हैं। ध्यान दीजिए, यहाँ पे वो जो क्षेत्र होगा, वो जो फील्ड होगा, वो जो टॉपिक होगा, उससे रिलेटेड जितने भी एग्जाम्पल्स होंगे, जितने भी दृष्टांत होंगे, उन सभी दृष्टांतों का हम अवलोकन करते हैं और उसके आधार पर फिर हम जनरलाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं, कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। Under the complete inductive method generalized conclusion are drawn on the basis of observation of all instances of your study area. तो क्या है? All instances of your study area means जो स्टडी एरिया है या अध्ययन क्षेत्र है, उस अध्ययन क्षेत्र से संबंधित जितने भी इंस्टेंसेज हैं, एग्जाम्पल्स हैं, दृष्टांत हैं, उन सभी दृष्टांतों का अवलोकन करके हम जनरलाइजेशन करते हैं, सामान्यीकृत, सामान्यीकरण की प्रक्रिया करते हैं। और बेकन ने भी अपने अध्ययनों में पूर्ण आगमन विधि का ही प्रयोग किया था। The method of perfect induction was used by Bacon in his study. तो ध्यान दीजिए, बेकन ने कौन सा मेथड यूज किया? बेकन के द्वारा परफेक्ट इंडक्शन मेथड ही प्रयोग किया गया था अपने अध्ययनों में, अपने स्टडी में। दूसरा है that is imperfect induction method या अपूर्ण आगमन विधि। तो नाम से स्पष्ट, अपूर्ण मीन्स कहीं ना कहीं अपूर्णता होगी, और अपूर्णता कहां पर होगी? जो हमारे इलस्ट्रेशंस हैं, जो हमारे एग्जाम्पल्स हैं, जो हमारे दृष्टांत हैं, उसी में अपूर्णता होती है।
अपूर्ण आगमन विधि में कुछ चुने दृष्टांतों के आधार पर प्रायिकता निष्कर्ष प्राप्त किए जाते हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, पूरे के पूरे दृष्टांत, पूरे के पूरे एग्जाम्पल, पूरे के पूरे उदाहरण उस स्टडी एरिया से जो होते हैं उनको हम नहीं ले पाते हैं, बल्कि कुछ दृष्टांतों को, कुछ एग्जाम्पल्स को हम चुन लेते हैं। तो कुछ चुने हुए दृष्टांतों के आधार पर हम एक कंक्लूजन या जनरलाइजेशन या प्रायिकता निष्कर्ष पर पहुंचने का प्रयास करते हैं। In incomplete induction method probability conclusions are obtained on the basis of some selected example. तो यहाँ पे जो कंक्लूजन्स होता है वो क्या होता है, प्रायिकता निष्कर्ष होता है, प्रोबेबिलिटी कंक्लूजन्स होते हैं। और जो हम कंक्लूजन्स निकालते हैं वह जो है कुछ एग्जाम्पल, सम सेलेक्टेड एग्जाम्पल्स के आधार पर हम कंक्लूजन निकालते हैं इम्परफेक्ट इंडक्शन मेथड या अपूर्ण आगमन विधि में। अब इन दोनों विधियों को हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले पूर्ण आगमन विधि का उदाहरण है, examples of perfect induction method. किसी एक परिवार के सभी छह सदस्यों की शिक्षा का स्तर निम्नवत है। The level of education of all the six members of a family is as follows. ध्यान दीजिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक परिवार और उस परिवार में कितने मेंबर्स हैं, छह मेंबर। तो छह सदस्यों के बारे में जो उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या शिक्षा का स्तर है वो हमारे सामने आ रहा है। पहला है, फर्स्ट जो मेंबर है, प्रथम सदस्य है, वह बीए किया है। द्वितीय मेंबर जो है उसने बीएससी किया है। और इस तरह से आप देखेंगे कि जो तृतीय मेंबर है, थर्ड मेंबर है, उसने बीकॉम किया है। फोर्थ जो मेंबर है या चतुर्थ सदस्य जो है उसने बीटेक किया है। पांचवा जो सदस्य उसने बी फार्मा किया है। और छठा जो सदस्य उसने सीए का कोर्स किया है। अब देखिए यहाँ पे इस एग्जाम्पल में एक परिवार के एजुकेशन लेवल के बारे में, शिक्षा के स्तर के बारे में हमको डिसीजन लेना है। उस परिवार में कुल छह सदस्य हैं और छह सदस्यों का या जो ऑल मेंबर्स का, सभी मेंबर्स का, सभी सदस्यों का हमारे पास एजुकेशन लेवल है, उनका क्या शिक्षा का स्तर है वो है। आप देखिए यहाँ B A, B S C, B com, B tech, B pharma और सी ए है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो शिक्षा का स्तर है उस परिवार का वो क्या है कि सभी के सभी क्या है इस परिवार में ग्रेजुएट हैं या स्नातक उपाधि प्राप्त सदस्य हैं, जितने भी इस परिवार के सदस्य हैं। तो इसके आधार पर हमने निर्णय लिया, लेकिन यहाँ पे जो निर्णय हमने लिया उस परिवार के जितने भी सदस्य थे, जितने मेंबर्स थे, सभी मेंबर्स का हमने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखा। तो इसको हम कहते हैं पूर्ण आगमन विधि या परफेक्ट इंडक्शन मेथड, जहां पे जितने भी इलस्ट्रेशन, जितने भी एग्जाम्पल्स या जितने भी दृष्टांत होते हैं उन सभी के आधार पर हम जो है कोई निर्णय या कंक्लूजन्स लेते हैं। सो it is यहाँ पे कंक्लूजन निकल के आया कि परिवार के सभी सदस्य क्या है, स्नातक उपाधि प्राप्त हैं या all family members are graduates. अब चलिए हम दूसरा एग्जाम्पल देते हैं, that is the example of imperfect induction method या अपूर्ण आगमन विधि का उदाहरण देखते हैं। Examples of imperfect induction method. देखिए कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, जैसे पहला स्टेटमेंट है कि मोहन इज अ मोर्टल या मोहन नश्वर है। दूसरा दूसरा है श्याम इज मोर्टल या श्याम नश्वर है। तीसरा है निहारिका नश्वर है या निहारिका इज मोर्टल. चौथा है पुष्पा नश्वर है, पुष्पा इज मोर्टल. छठा है सचिन नश्वर है, Sachin is mortal and पांचवा था सचिन नश्वर है, सचिन इज मोर्टल, छठा है प्रियंका नश्वर है या प्रियंका इज मोर्टल। यहाँ पे देखिए अब आपको क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे मोहन, श्याम, निहारिका, पुष्पा, सचिन, प्रियंका, ये सब क्या है, मानव है, इंसान है, ह्यूमन बींग्स है। और जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, जितने भी लोग हैं, सबका कह रहा है कि नश्वर है। मोहन नश्वर है, श्याम नश्वर है, निहारिका मोर्टल है, पुष्पा मोर्टल है, सचिन मोर्टल है और प्रियंका मोर्टल। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो इंसान होते हैं वे क्या होते हैं, मोर्टल होते हैं, या फिर मानव जो है क्या है वो नश्वर। ये हमारा कंक्लूजन निकल के आ रहा है। लेकिन हमने इस कंक्लूजन के लिए जितने भी इंसान हैं या जितने भी प्राणी हैं, जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, सबका एग्जाम्पल हमने नहीं लिया। तो ये क्या है, यह एक इम्परफेक्ट इंडक्शन मेथड का उदाहरण है, अपूर्ण आगमन विधि का उदाहरण है, जहां पे जो हमारा स्टडी एरिया होता है उस स्टडी एरिया के सभी मेंबर्स या सभी एग्जाम्पल्स को हम अपने अध्ययन में सम्मिलित नहीं कर पाते हैं या उनको हम अपने एग्जाम्पल्स इलस्ट्रेशन में नहीं ले पाते हैं। कुछ कुछ सिलेक्ट करते हैं और उन सिलेक्शन के आधार पर जो हमारे पास सिलेक्ट होकर के आते हैं मेंबर्स या एग्जाम्पल्स, उसी के आधार पर हम कोई कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल में हमने कंक्लूजन ड्रॉ किया, निष्कर्ष निकाला कि मनुष्य नश्वर होते हैं, ह्यूमन बींग्स आर मोर्टल। लेकिन इस एग्जाम्पल तक, इस कंक्लूजन तक पहुंचने के लिए हमने जितने भी मानव बींग्स, सभी मानव ह्यूमन बींग्स या मनुष्यों का हमने उदाहरण नहीं लिया, कुछ सेलेक्टेड हमने एग्जाम्पल्स लिए और उसके आधार पर हमने कंक्लूजन निकाल दिया। तो इस तरह से उपर्युक्त तो दोनों उदाहरणों के अवलोकन से स्पष्ट है कि पूर्ण आगमन विधि के अंतर्गत संपूर्ण जनसंख्या मीन्स टोटल पॉपुलेशन से प्राप्त सूचनाओं के आधार पर निष्कर्ष निकाला जाता है, जबकि जो अपूर्ण आगमन विधि है इसमें संपूर्ण जनसंख्या के एक छोटे से न्यादर्श या प्रतिदर्श, जिसको हम सैंपल कहते हैं, उससे प्राप्त सूचनाओं को सामान्यित करके निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है। तो दोनों में सबसे बड़ा अंतर क्या है कि यदि जो है परफेक्ट इंडक्शन मेथड है या पूर्ण जो है आगमन विधि है तो उसमें संपूर्ण जनसंख्या के आधार पर हम सूचनाओं का निष्कर्ष निकालते हैं, और इम्परफेक्ट इंडक्शन मेथड में एक हम सैंपल लेते हैं, न्यादर्श लेते हैं, प्रतिदर्श लेते हैं और उससे जो सूचनाएं प्राप्त होती हैं उसके आधार पर हम कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। It is clear from the observation of both the above examples that under the perfect induction method the conclusion is drawn on the basis of information received from the entire population. संपूर्ण जनसंख्या एंटायर पॉपुलेशन के आधार पर हम कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। Whereas in the imperfect induction method, the information obtained from the small sample of the entire population is generalized and the conclusion is drawn. तो यहाँ पे imperfect induction में हम छोटा सा सैंपल लेते हैं, स्मॉल पॉपुलेशन लेते हैं, छोटा सा प्रतिदर्श लेते हैं, उसके आधार पर हम निर्णय लेते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। तो इस तरह से दोनों ही प्रकार के ज्ञान प्राप्त करने के आगमन तर्क विधि में विशिष्ट स्थितियों को सामान्यीकृत करने करके निष्कर्ष प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। आपने दोनों एग्जाम्पल देखा आगमन तर्क विधि का, लेकिन दोनों एग्जाम्पल्स में, दोनों उदाहरणों में यह नोटिस किया होगा कि सभी में हम क्या करें, पहले एग्जाम्पल्स देख रहे हैं या विशिष्ट स्थितियां देख रहे हैं और उन एग्जाम्पल्स के आधार पर हम कुछ कंक्लूजन ड्रॉ कर रहे हैं या कुछ सामान्यीकरण कर रहे हैं। तो विशिष्ट स्थितियों से सामान्यीकरण की तरफ हम बढ़ते हैं आगमन तर्क विधि में, और यह जस्ट अपोजिट है निगमन तर्क विधि का। In both types of inductive reasoning method of acquiring knowledge, an attempt is made to generalize the specific situations and get the conclusions. तो हम क्या करते हैं कि स्पेसिफिक सिचुएशंस जो होते हैं उसके आधार पर हम जनरलाइजेशन करते हैं या फिर सामान्यीकरण कर, सामान्यीकरण का कार्य करते हैं। तो इस विधि का उपयोग करके सत्रहवीं तथा अठारहवीं शताब्दियों में ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में प्रचुर उन्नत हुई थी। ध्यान दीजिए, ये जो हमारा इंडक्शन मेथड है, इस इंडक्शन मेथड का यूज जो है, प्रयोग जो है सेवनटीन्थ और एटीन्थ अर्थात सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान बहुत अधिक किया गया और उसमें ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में प्रचुर उन्नत हुई इस विधि का प्रयोग करके। By using this method great progress was made in the field of knowledge and science in the seventeenth and eighteenth century. लेकिन जैसे हर विधियों की कुछ सीमाएं होती हैं, कमियां होती हैं, लिमिटेशंस होती हैं, उसी तरह से Inductive Reasoning Method या इंडक्शन रीजनिंग मेथड या आगमन तर्क विधि की भी अपनी कुछ लिमिटेशंस हैं, कमियां हैं। सबसे बड़ी कमी क्या है कि आप जब देखेंगे कि कोई भी स्टडी एरिया है और उस स्टडी एरिया में जाकर के हमको कुछ कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, उस स्टडी एरिया में एग्जाम्पल्स या इलस्ट्रेशंस या जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी का हमें स्टडी करना पड़ रहा है। तो इस तरह से देखा जाए तो यह जो है विधि जो है वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है, अत्यधिक समय साध्य है, साथ ही साथ बहुत अधिक इसमें श्रम लगता है, तो अधिक श्रम साध्य है, और जब हम इतना कार्य करेंगे तो वह हमारा एक्सपेंसिव भी होगा, खर्चीला भी होगा। तो अत्यधिक समय साध्य होना, अत्यधिक श्रम साध्य होना, अत्यधिक खर्चीला होना, extremely time consuming, very laborious, expensive, और साथ ही साथ जो हम इससे नॉलेज मिलता है, जो प्राप्त ज्ञान होता है, उसका कालांतर में सत्यापन करना संभव भी नहीं होता है। It is not possible to verify the knowledge acquired over a period of time. अर्थात जो हमें ज्ञान की प्राप्त होती है उसका जब कुछ समय के उपरांत या कालांतर में उसका हम वेरिफिकेशन भी नहीं कर सकते हैं, उसका हम सत्यापन भी नहीं कर सकते हैं। तो ये कुछ कमियां हैं जिन कमियों के कारण धीरे धीरे ये Inductive Reasoning Method को नकारा जाने लगा और एक नई जो है ज्ञान प्राप्त करने की एक नई विधि की आवश्यकता महसूस की गई। तो आगमन तर्क विधि के द्वारा अलग अलग छोटी छोटी सूचनाएं एकत्रित करना तो संभव हुआ, परंतु इसमें इससे न तो मानव जाति के सार्वभौमिक ज्ञान भंडार में कोई विशेष वृद्धि हुई और न ही सार्वभौमिक प्रकृति की समस्याओं का समाधान मिल सका। तो ध्यान दीजिए, एक और कमी है कि इंडक्टिव या आगमन तर्क विधि के द्वारा जो है जो छोटी छोटी समस्याएं होती थी उस छोटी छोटी समस्याओं से संबंधित छोटी छोटी हम सूचनाएं एकत्रित कर लेते थे और उससे हम जो है कुछ कंक्लूजन ड्रॉ कर लेते थे। परंतु इससे न तो मानव जाति के सार्वभौमिक ज्ञान के भंडार में कोई विशेष वृद्धि हुई और न ही सार्वभौमिक प्रकृति की समस्याओं का समाधान मिल सका। जो Inductive Reasoning Method है, इस मेथड के द्वारा जो मानव जाति की जो ज्ञान का भंडार है या सार्वभौमिक ज्ञान का भंडार है, उसमें कोई विशेष योगदान नहीं रहा और साथ ही साथ जो सार्वभौमिक प्रकृति की समस्याएं थीं, जो यूनिवर्सल नेचर्स की समस्याएं थीं, उन समस्याओं का समाधान भी Inductive Reasoning Method के द्वारा नहीं हो पाया। By inductive reasoning method it became possible to collect different small informations, but this neither lead to any significant increase in the universal knowledge base of mankind, nor could there be a solution to the problems of a universal nature. तो इस तरह से universal knowledge base of mankind, इसमें भी कोई इंक्रीज नहीं हुआ, सिग्निफिकेंट इंक्रीज नहीं हुआ, और nor could be there be a solution to the problems of universal nature, या यूनिवर्सल नेचर्स की जो भी समस्याएं रही उन समस्याओं का समाधान भी इस विधि के द्वारा नहीं हो पाया। इसीलिए कालांतर में इस विधि को छोड़ दिया गया एवं बौद्धिक क्षेत्रों में ज्ञान प्राप्ति की एक नवीन विधि की तीव्रता महसूस की जाने लगी। एक नवीन विधि की आवश्यकता महसूस की गई, क्योंकि इस विधि में ढेर सारी कमियां थी और इस विधि के द्वारा जो है जो प्रमुख समस्याएं थी यूनिवर्सल नेचर्स की या मानव की, की जो ज्ञान की सार्वभौमिक ज्ञान में भंड, के भंडार की समस्या थी या सार्वभौमिक ज्ञान में वृद्धि की जो बात थी, उसमें इसका कोई योगदान नहीं रहा। सार्वभौमिक प्रकृति की समस्याओं का समाधान इससे नहीं मिला, इसीलिए एक नवीन विधि की आवश्यकता तीव्र रूप से महसूस की जाने लगी। In the course of time this method was also abandoned and the intensity of new method of acquiring knowledge in intellectual field was felt. तो इस तरह से एक नवीन विधि की तीव्रता महसूस की जाने लगी और वह नवीन विधि क्या थी? That is scientific method of acquiring knowledge या ज्ञान प्राप्त करने की वैज्ञानिक विधि थी। तो ज्ञान प्राप्त करने की वैज्ञानिक विधि या scientific method of acquiring knowledge क्या है, इसके बारे में हम सभी लोग अगली क्लास में चर्चा करेंगे, अगले वीडियोज में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon. All dear students, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी आपका, वे भी जो इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और साथ ही साथ इस वीडियो पे कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हम तक पहुंचाइए, हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव होंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel. यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप प्लेलिस्ट में जाकर के अपनी आवश्यकता के अनुसार सभी एजुकेशनल वीडियोज को सर्च कर पाएँ, देख पाएँ, ढूंढ पाएँ। इसके लिए जरूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ जहाँ पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में एक घंटी का आकार है, बेल का आइकन, उसको प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उन विकल्पों में से आप ऑल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए एजुकेशनल वीडियोज आएंगी उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। So thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon all. अगली क्लास में हम शीघ्र ही मिलते हैं, जल्दी मिलते हैं ज्ञान प्राप्त करने की वैज्ञानिक विधि के साथ और scientific method of acquiring knowledge को डिस्कस करेंगे हम अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।